सब्सक्राइब कीजी हमारे चैनल टेक्निकल हंस को और साथ में इस बेल आइकन को भी दवा दीजी लेटेस्ट और अपडिटेस्ट न्यूज जानने के लिए दोस्तों आज हम बात करेंगे एमेजॉन जंगल के कुछ बहुत ही खतरनाक और अजीबों गरीब जानवरों की ग्रीन एनाकॉंडा दोस्तों एनाकॉंडा सबसे खतरनाक और सबसे बड़ा साप है एनाकॉंडा में जहर तो नहीं पाया जाता लेकिन इसकी बाकी बॉड़ी में इतनी पावर होती है कि ये किसी भी जानवा या इनसान को अपने बीच फसा सकता है जिससे कुछी देर में उस इनसान की दम घुटने से मौत हो जाती है ये एनाकॉंडा आम तोर पर पानी के बजाए घास या जहाडियों में ही रहना पसंद करता है ताकि अपने शिकार को आसानी से दबोच सके Diving Bell Spider ये स्पाइडर दुनिया का इकलौता ऐसा स्पाइडर है जो कि अपना ज़ादातर समय पानी के अंदर ही बिताता है ये स्पाइडर सांस लेने के लिए Bubles का इस्तिमाल करता है ये जितना खतरनाक पानी के बाहर है उतना है खतरनाक पानी के अंदर भी है इसकी एक बाइट से इनसान को कुछ ही देर में बुखार महसूस होने लगता है यहां तक कि वो इनसान व्योश भी हो सकता है पिरानाज एमेजुन रेनफॉरस्ट की सबसे खतरनाक मचली मानी जाती है पिरानाज Amazon Rainforest की सबसे खतरनाक मचली माने जाती है इसके जबडे और इसके नोकीले दाप किसी को भी एक शड़ में इतना नुकसान पहुचा सकते हैं कि उस व्यक्ति की मौके पर ही मौत हो जाए ये पिरानाज जुंड में बहुत ही कम अटेक करती हैं लेकिन जब ये कुछ जादा ही भुकी हो तो ये सब ग्रुप में अटेक करना पसंद करती हैं और तब शिकार का बचना नामुम्किन हो जाता है इन छोटी छोटी पिरानाज का एक बड़ा जुंड अपने जबर्दस मजबूत जबडे और नोकिले दांट के दंपे एक वेल को भी मार सकता है इलेक्ट्रिक इल फिश एमेजोन की नदियों में पाई जाती है जो कि एक बहुत ही खतरनाक फिश है आप इसे चलता फिरता पावर हाउस कह सकते है क्योंकि इस मचली में इतनी कैपेसिटी है कि ये बहुत ही तेज इलेक्ट्रिक चार्ज अपने अंदर से जणरेट कर सकती है ये फिश आम तोर पर 6 फीट से 8 फीट तक लंबी होती है और इनका वज़न 20 किलो तक होता है दोस्तों ये कोई आम मेधिक नहीं है ये पोईजन डाट फ्रोग जो कि Amazon का बहुत ही खतरनाक और जहरीला मेधिक माना जाता है ये फ्रोग अलग अलग कलर्स में पाया जाता है जैसे गोल्ड, कॉपर, रेड, ब्लू और ग्रीन पोईजन डाट फ्रोग फ्रोग फैमिली का सबसे जहरीला और खतरनाक फ्रोग है गोल्डन पोईजन डाट फ्रोग इसके अंदर इतना जहर पाया जाता है कि ये एक बार में 10 इंसानों को मार सकता है लेमर्ड ओफिस, एपाइन फैलर्स, सांपों की इकलोती प्रजाती है जो कि इन पोईजन डाट फ्रोग को बिना किसी परेशानी के खा सकते है पोईजन डाट फ्रोग का असर इस सांप पर नहीं होता अगर इसके अनावा कोई भी इन फ्रोग को खाने की कोशिश करता है तो उसकी स्किन में स्वेलिंग, पेरलिसिस और मौद तक हो सकती है